दोस्तों ये बात तो सब जानते हैं कि भगवान शिव को कई नामों से पुकारा जाता है उन्ही नामों में से एक नाम है त्री लोचन जिसका अर्थ है तीन आखो वाला क्योंकि एक मत्र भोले नाथी ऐसे देवता हैं जिनकी तीन आखे हैं इसलिए उन्हें त्री लोचन भी कहा जाता है मानेता है कि शियो भगवान अपने तीसरे नितr से सोभ कुछ जान सकते हैं जो कि आम आँखों से नहीं देखा जा सकता लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि भगवान शियो के हिए तीन नितr क्यों है और अगर आपने ऐसा सोचा है तो आपके मन में ये बात जानने की इच्छा जरूर हुई होगी तो चलिए मैं आपको आज की इस वीडियो में यही बताऊंगा वैसे तो ये बात सब जानते ही होंगे कि इस तीसरे नितर का इस्तिमाल शीव केवल करोद की अवस्था में ही करते हैं ऐसा भी माना जाता है कि भगवानuden शीव ही तीनों लोकों पर नजर रखते हैं इन्हें श्रिष्टी में प्रलय का कार्ण भी कहा जाता है शिव के तीन नेतर इस बात का परतीख है कि यह इस अंसार में व्याप्त तीन गुण रजतम और सत्य के जनक हैं इनकी ही प्रेणना से रजतम और सत्य गुण विक्सित होते हैं भगवान शिव की तीतरी आख उनका कोई अतरिक्त अंग नहीं है बलकि यह दिवे द्रिष्टी का परतीख है यह द्रिष्टी आतम ज्यान के लिए बहुत जरूरी बताई जाती है शिव जी के पास ऐसी दिवे द्रिष्टी होने का कोई अचरट की बात नहीं है महादेव की छवी उनकी तीसरी आख को और भी ज्यादा परभावचाली बनाती है शिव की तीसरी आख के रहसे में कई सारी कथाए परचलित है लेकिन इस संधर में एक ऐसी कथा परचलित है जिसका जिक्र अक्सर किया जाता है एक समय की बात है जब पारवची जी ने भगवान शिव के पीछे जाकर उनकी दोनों आख अपनी हतेलियों से बंद कर दी इससे सारे संसार में अंदकार चा गया क्योंकि माना जाता है कि भगवान शिव की एक आख सूरिय है दूसरी चंद्रमा है अधेरा होते ही समस्त संसार में हाहाकार मच गया तब भोले नाथ ने तुरंट अपने माथे से अगनी निकाल कर पूरी दुनिया में रोशनी फैला दी रोशनी इतनी तेज थी कि इससे पूरा हिमाल्य जलने लगा ये देखकर मादेवी घबरा गई और तुरंट अपनी हथे लिया शिव की आखों से हटा दी तब शिव जी ने मुस्कुरा कर अपनी तीसरी आख बंद की शिव पुरान के अनुसार पारवती जी को इससे पुरुग्यान नहीं था कि शिव तरी नेतर धारी हैं तो दोस्तो ये थी एक कहानी जो कि शिव पुरान के अंदर मैंशन थी जिसमें बताया गया था कि मादेवी को पता ही नहीं था कि भगवान शिव की तीन आखे हैं जब उन्होंने उनकी आखे बंद की वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन ओन जरूर कर देना मैं आपको दोपारा मिलूँगा इसी चैनल पर किसी और वीडियो के साथ तब लग के लिए बाई बाई टाटा सी यू सुन गाई